साथियों, अब तक आप दो सौ बासठ रिकॉर्ड देख चुके हैं और अब बात करते हैं रिकॉर्ड नंबर दो सौ तिरसठ की। प्रधानमंत्री मोदी ने आर्टिकल तीन सौ सत्तर को खत्म करने का फैसला किया। उसके साथ ही पैंतीस ए भी अपने आप खत्म हो गया। लेकिन इसके बाद ModiSarkar ने जो फैसला किया उसकी कल्पना किसी ने नहीं की थी। जम्मू कश्मीर के अस्तित्व को ही खत्म करने का फैसला किया गया और उसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया। आजाद भारत के इतिहास में ऐसा पहली बार किया गया।
पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को ModiSarkar ने जब जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल पेश किया तो आजाद भारत के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब किसी राज्य को दो हिस्सों में बांटकर उसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। इससे पहले किसी क्षेत्र विशेष को प्रमोट कर राज्य का दर्जा दिया गया था या फिर राज्यों को बांटकर नए राज्य बनाए गए थे, लेकिन जम्मू कश्मीर की परिस्थितियों को देखते हुए सरकार ने इसके उलट किया। पांच अगस्त को ही राज्यसभा में पेश किए गए इस बिल के समर्थन में एक सौ पच्चीस वोट पड़े, जबकि विरोध में सिर्फ इकसठ वोट। वहीं अगले दिन इसे लोकसभा में पास किया गया। लोकसभा में तीन सौ इक्यावन वोट इसके समर्थन में पड़े, जबकि विपक्ष में सिर्फ बहत्तर वोट। राष्ट्रपति कोविंद ने नौ अगस्त को जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस को मंजूरी दे दी। इस अधिनियम के तहत सरदार पटेल की जन्म जयंती के दिन यानी इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश अस्तित्व में आ गए। इसके साथ ही देश में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या बढ़कर नौ हो गई, जबकि राज्यों की संख्या घटकर अट्ठाईस रह गई। खास बात यह है कि गृह मंत्री अमित शाह ने संसद में ही बताया कि उचित समय आने पर जम्मू कश्मीर को फिर से पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाएगा। लेकिन ये फैसला देश के राजनीतिक इतिहास में एक रिकॉर्ड की तरह दर्ज हो गया।